आज की इस सुंदर और सम्मानित सभा के सभाध्यक्ष जी, हम सबके और युवाओं के चहेते और एक जानदार शानदार व्यक्तित्व आदरणीय चौधरी जयंत सिंह जी, व मंच पर आसीन सभी विधायकगण, सांसदगण, पूर्व सांसदगण, पूर्व विधायकगण व पार्टी के आदरणीय पदाधिकारीगण और सम्मानित मंच व सम्मानित बुजुर्गों और नौजवान साथियों, सबसे पहले मैं दो नारे लगवाना चाहता हूं। स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह, स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह, स्वर्गीय चौधरी अजीत सिंह, आदरणीय चौधरी जयंत सिंह, आदरणीय अखिलेश यादव, आदरणीय चंद्रशेखर जी। सम्मानित साथियों, आज से 15-20 दिन पहले जो चुनाव हुआ था, आज उसके धन्यवाद के लिए आप सब लोग एकत्रित हुए हैं और वो शख्सियत आप लोगों के बीच में है जिसका हमें धन्यवाद करना है। आप सब लोगों ने इकट्ठे होकर के और अपनी वोट का इस्तेमाल करके इस प्रदेश में और इस देश में आदरणीय चौधरी जयंत सिंह के सम्मान को खतौली सीट जिताकर बहुत बढ़ाया है, जिसका संदेश दिल्ली और लखनऊ तक गया है। मैं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। साथियों, ये चुनाव इस देश की और इस प्रदेश की दिशा को बदल कर रख देगा। साथियों, आपने उन धार्मिक उन्माद फैलाने वाली शक्तियों को सबक सिखाया है, उन जिन्होंने इन हमारे नौजवानों के साथ धोखा किया है, खिलवाड़ किया है, जो जिनकी नियत और नीति में खोट है, जो कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं। इस चुनाव से उनकी नींव हिली है और मैं समझता हूं कि आने वाले अगले वाले चुनाव में शायद इन नौजवानों को नौकरी मिल सकती है, शायद इन किसानों का गन्ने का भाव भी मिल सकता है। और मैं कहता हूं, यदि इसी एकजुटता से आपने अपने अधिकार का प्रयोग करके 2024 में भी इन लोगों को यहां से भगा दिया तो वे दिन दूर नहीं होंगे जब यहां स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह और बाबा भीमराव अंबेडकर की विचारधारा दोबारा से स्थापित होगी।
अंत में मैं अपनी वाणी को विराम देने से पहले आप सब लोगों का फिर धन्यवाद करता हूं। और जो आदरणीय चौधरी जयंत सिंह और आदरणीय अखिलेश यादव जी ने ये जो गुलदस्ता आदरणीय चौधरी आदरणीय श्री चंद्रशेखर जी को जोड़कर किया है, ये बहुत अच्छा कार्य किया है। आप सब लोगों ने इस पे मोहर लगाई है, इसके लिए सब धन्यवाद के पात्र हैं। मैं अपनी वाणी को विराम देते हुए जय हिंद, जय भारत और जय राष्ट्रीय लोकदल और जय भीम।